Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, recipes को ट्राई एंजॉय कर रहे होंगे। तो आज की रेसिपी बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। आज हम बनाने वाले हैं गुआवा मोहितो, या आप अमरूद का शरबत भी इसे कह सकते हैं। और मैं आपको वीडियो में ये भी बताऊंगी कि हम अमरूद के पल्प को साल भर तक के लिए कैसे स्टोर कर सकते हैं। इसमें कुछ चीज़ों को मिलाना है और इसे हम साल भर के लिए स्टोर कर सकते हैं। और गुआवा का सीज़न ना होते हुए भी हम गुआवा मोहितो एंजॉय कर सकते हैं। अमरूद की आइसक्रीम और अमरूद की कैंडी भी बना सकते हैं। तो इसे कैसे स्टोर करना है वो मैं आगे वीडियो में बताऊंगी। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो में लास्ट तक बने रहें। आंवला के बाद अमरूद ही है जिसमें प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है, जो हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही फायदेमंद है। तो इसे आप अपने डाइट में ज़रूर शामिल करें। ये हाई ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करता है। अमरूद खाने से आंखों की रोशनी भी बढ़ती है। तो अमरूद अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। डायबिटीज़ के मरीजों के लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। अमरूद की चाट बनाने की रेसिपी मेरे चैनल पर पहले से ही अपलोड है, कुछ दिन पहले ही मैंने अपलोड की। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो प्लीज़ जाकर विजिट करें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। तो ये देखिए, चार हमने लिए हैं पके हुए अमरूद। इसको इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। इसे मैंने पहले धो लिया है और इस तरीके से छोटे टुकड़ों में काट लिया है। आप चाहे तो इसका बीज अभी ही निकाल सकते हैं, वरना इसे हम जब इसकी प्यूरी बनाकर छानेंगे ना, तब भी इसका बीज बहुत आसानी से निकल जाएगा। अमरूद को काटते वक्त आप ध्यान से देख लें कि इसमें कीड़े बिल्कुल भी ना हो, क्योंकि पके हुए अमरूद में कीड़े हो सकते हैं। अमरूद खाना किस किस को पसंद है हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। हमें तो अमरूद खाना बहुत पसंद है और ये हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया है। तो ये देखिए, अमरूद की कटिंग हो गई है। अब इसे डालेंगे हम मिक्सी की जार में। तो इसे डायरेक्ट मिक्सी की जार में डालेंगे और इसमें पानी डालकर इसका पल्प रेडी करेंगे। तो चार अमरूद थे, आधा लीटर के करीब हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे। ये नॉर्मल पानी है और इसको हम पीस लेंगे। तो इसमें डाल दिया पानी। अब इसे पीस कर इसका पेस्ट बना लेंगे। उसके बाद उस पेस्ट को हम छान लेंगे। इससे क्या होगा कि इसके अंदर जो भी बीज है ना, वो स्ट्रेनर के ऊपर रह जाएंगे और बिल्कुल स्मूथ पल्प हमें मिल जाएगा। अगर आप अमरूद को काटते वक्त उसके बीज को निकाल दें तो आपको ये छानने वाला प्रोसेस बिल्कुल भी नहीं करना है। तो ये देखिए, इस तरीके से हम इसे छान देंगे। ये बहुत ही आसानी से छन जाएगा और इसके जो भी बीज होंगे ना, वो स्ट्रेनर के ऊपर ही रह जाएंगे। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें और वीडियो को एक लाइक कर दे। चैनल पर न्यू विजिट किया है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और बेल आइकन को भी यहाँ से प्रेस कर दे ताकि न्यू वीडियोस की अपडेट सबसे पहले पहुंचे आप तक। और ये देखिए, बिल्कुल स्मूथ पल्प हमारा रेडी हो चुका है। तो इसे हमें स्टोर कैसे करना है वो मैं आगे वीडियो में बताऊंगी। अभी हम बनाने वाले हैं गुआवा मोहितो। तो गुआवा मोहितो बनाने के लिए एक मसाला प्रिपेयर करना है। तो इसके लिए हमने पैन को गर्म होने के लिए रख दिया है। ये मसाला ऐसा नहीं है कि इसे हम सिर्फ गुआवा मोहितो में ही इस्तेमाल कर सकते हैं, तो इसे और किन किन चीज़ों में इस्तेमाल कर सकते हैं ये मैं आगे वीडियो में बताती हूँ। तो इसके लिए हमने लिया है दो छोटा चम्मच जीरा, ये खरा जीरा है। इन सभी मसालों को हमें रोस्ट करना है। जो भी मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ ना, उन सभी को रोस्ट करना है। आठ से दस हमने ली है काली मिर्च, और दो हमने ली है लाल मिर्च। तीखा आपको जितना पसंद हो उसके हिसाब से आप ऐड करें। तो मैंने दो ही तीखा लाल मिर्च लिया है क्योंकि ये बहुत तेज़ मिर्च है।
इसे अच्छे से भून लेंगे, उसके बाद इसे ठंडा करके मिक्सी की जार में पीस लेंगे और पाउडर बना लेंगे। इस पाउडर के अंदर एक चम्मच सौंफ का पाउडर डालकर इसे आप लहसुन और हरी मिर्च का अचार भी बना सकते हैं, वो भी बहुत टेस्टी बनेगी।
तो आइए अब मैं आपको बताती हूँ कि इस पल्प को हम साल भर तक के लिए स्टोर कैसे कर सकते हैं। तो ये देखिए हमने लिया ये पल्प, इसमें डालेंगे कुछ चीज़ें जो कि बिल्कुल आसानी से हमारे घर में मौजूद होती है। तो आइए मैं बताती हूँ कि इसमें मैं क्या डालूंगी। तो इसमें डालेंगे हम शुगर पाउडर, चीनी का हमने पाउडर बना लिया है, उसको डालेंगे इसके अंदर। बाज़ार से कोई भी महंगे प्रिजर्वेटिव, कोई भी केमिकल इसके अंदर ऐड नहीं करेंगे। दो बड़ा चम्मच हमने डाला काला नमक और दो बड़ा चम्मच ही हम डालेंगे नींबू का रस। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे आप एयर टाइट कंटेनर में डालकर फ्रीजर में साल भर तक के लिए स्टोर कर सकते हैं। इसे स्टोर करने के लिए कांच की बर्नी का इस्तेमाल करें या कांच की किसी भी जार का इस्तेमाल करें। वो बिल्कुल क्लीन होनी चाहिए और बिल्कुल ड्राई होनी चाहिए। उसके बाद उसके अंदर ये पल्प को डालें और उसे फ्रीजर में स्टोर करें। इस पल्प को डालने के बाद एक बात का आपको ध्यान रखना है कि जिस भी जार में ये पल्प आप डाल रहे हैं ना, तो ये पल्प जार में सिर्फ आधा भरा होना चाहिए। इस बात का आपको ध्यान रखना है। जार को पूरा ऊपर तक फिल करके उसे आप स्टोर बिल्कुल भी ना करें, उससे ये पल्प ख़राब हो जाएगी। तो ये हो गया पल्प को स्टोर करने का तरीका। अब हम बना रहे हैं इसे गुआवा मोहितो। तो गुआवा मोहितो बनाने के लिए हमने लिया ये मिक्सी का जार जिसमें हम मोहितो को चर्न करने वाले हैं। तो इसके अंदर हमने डाला दो बड़ा चम्मच ये गुआवा का स्क्वैश कह लीजिए या पल्प, इसको डालेंगे। बहुत ज़्यादा गाढ़ा हमें नहीं पीना है, इसकी वजह से मैंने दो चम्मच डाला है। आपको थोड़ा गाढ़ा पीना है तो आप चार चम्मच डाल सकते हैं। ये चार छोटे ग्लास इससे रेडी हो जाएंगे। आधा चम्मच हमने डाला जो मसाला हमने प्रिपेयर किया था। मोहितो को और भी टेस्टी और भी रिफ्रेशिंग बनाने के लिए इसके अंदर ऐड करेंगे हम पुदीना के पत्ते। पुदीना के पत्ते को कैसे स्टोर कर सकते हैं ये भी वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड है। अगर आपने वो नहीं देखी तो आप वो वीडियो भी देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। तो ये देखिए इस तरीके से पुदीना को तोड़कर इसके अंदर डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे हम पानी। तो जितना आपको पतला मोहितो बनाना है उसके हिसाब से इसके अंदर पानी डालेंगे। तो मैंने चार छोटे ग्लास के हिसाब से इसके अंदर पानी ऐड कर दिया है। अब इसे हम चर्न कर लेंगे। तो मिक्सी को एक से दो बार ही चलाना है ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए चर्न कर लिया इसे हमने। अब आती है सर्विंग की बारी। तो सर्विंग के लिए सबसे पहले रेडी करना होगा ग्लास। ग्लास को रेडी करने के लिए एक प्लेट में लिया है हमने शुगर पाउडर, जीरा का पाउडर जो हमने बनाया है, और साथ में लेंगे थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च। इससे ये लुक वाइज भी अच्छा लगेगा और इसके अंदर एक स्पाइसी वाला टेस्ट भी ऐड होगा। तो इसको इस तरीके से मिक्स कर लिया और ग्लास के ऊपर नींबू को रब करेंगे और इसे हम इस मसाले के साथ कोट करेंगे। तो कैसे करना है ये वीडियो में आप ध्यान से देख लें। इस तरीके से नींबू लगाएंगे ग्लास के ऊपर और इस तरीके से कवर कर देंगे ये मसाला।
बहुत अच्छे से ये सिंपल ग्लास रेडी हो चुका है। इस तरीके से कोई भी मोहितो बनाए, कोई भी ड्रिंक बनाए, अगर आप ग्लास को रेडी करते हैं ना तो ये लुक वाइज भी अच्छा लगता है और बच्चे बहुत ही इंजॉय करते हैं। इस तरीके से सभी ग्लास को हम रेडी कर लेंगे। उसके बाद सर्व करेंगे अपना गुआवा मोहितो, जो कि बहुत ही यम्मी बना है। इस तरीके से गुआवा मोहितो की रेसिपी को ट्राई कीजिए, एंजॉय कीजिए। रेसिपी अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिए।
चैनल पर न्यू विजिट किया है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो ये देखिए मोहितो को हमने ग्लासेस में सर्व कर दिया है और इसके ऊपर गार्निशिंग कर देंगे हम पुदीना के पत्ते के साथ और थोड़ा सा स्प्रिंकल करेंगे हम इसके ऊपर मसाला, जो मसाला हमने रेडी किया है ना उसको स्प्रिंकल कर देंगे। ये लुक वाइज भी बहुत अच्छी लग रही है और ये हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छी है। तो इस तरीके से इस रेसिपी को ट्राई करें, इंजॉय करें। मिलती हूँ न्यू वीडियो में एक बहुत ही बेहतरीन रेसिपी के साथ। तब तक अपना ध्यान रखें। Thank you.